ओके हेलो फ्रेंड्स, तो अभी तक की क्लास में हम लोगों ने देख लिया कि रिफ्रैक्शन कैसे होता है। रिफ्रैक्शन का हम लोगों ने लेंस मेकर फार्मूला भी देख लिया, one upon F is equal to one upon V minus one upon U. और एक और फार्मूला हम लोगों ने जो देखा वो है कि one over F, just a minute, हाँ ओके, एक फार्मूला हम लोगों ने ये भी देखा, is equal to simple mu minus one, one over R one minus one over R two. Basically ये फार्मूला एकदम बेसिक फार्मूला है जिसको बेस बना के ही सारे फार्मूलेज डेराइव किए जाते हैं। ऑब्वियसली म्यू इसमें जो लेंस का मटेरियल है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, आर वन ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है ये वाला सरफेस की, और are to इस वाले की रेडियस ऑफ कर्वेचर है। अच्छा, अभी इस लेंस को अगर मैं वाटर में रख दूं या किसी और ऐसे मीडियम में रख दूं जिसका कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, तो ये फार्मूला ऐसा कुछ हो जाता है। ये म्यू की जगह बस आप म्यू ओवर म्यू वन कर दीजिए, बाकी सब एवरीथिंग रिमेन्स द सेम। तो ये, आ, ये फार्मूला मेरे ख्याल से सबसे यूजफुल है, इसको ही याद रखना चाहिए। ये मोस्ट जनरलाइज फार्मूला है। अगर आप एयर में रखे हुए हो तो ठीक है, म्यू वन को आप वन कर दो तो आप सिंपली ये फार्मूला आपको मिल जाएगा। ओके, आज हम लोग डिस्कस करेंगे पावर ऑफ लेंस और मिररिंग lens surfaces. मिररिंग को पावर के साथ इसलिए कंबाइन किया या क्लब किया क्योंकि फंडामेंटल्स पावर के ही यूज होंगे जब हम लोग मिरर लेंस की एक सरफेस को मिरर कर देते हैं। कई बार इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम्स में इसके क्वेश्चंस आते हैं कि लेंस का एक पोर्शन को मिरर कर दिया, फिर ऑब्जेक्ट को रखा हो, फिर आपको पूछा जाएगा कि भैया इमेज कहाँ बनेगा, इमेज की डिस्टेंस कहाँ होगी या मैग्निफिकेशन कितना होगा, कहीं कुछ भी पूछ सकते हैं। तो इसमें फ़र्क कुछ नहीं पड़ता है। देखिए, अगर आप, ठीक है, हम लोग डिस्कस बाद में करेंगे ये मिररिंग का, पहले पावर देख लेते हैं और तभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पावर के साथ ही ये मैंने इसको मिररिंग क्यों क्लब किया, क्योंकि उसके साथ ही ये क्लब करना चाहिए और क्लियर भी ज़्यादा होगा। शायद बैकग्राउंड में आपको बारिश की आवाज़ आएगी, थोड़ा सा बियर कर ले क्योंकि रेनी सीज़न है।
ओके, तो देखिए power of lens, power of lens अगर हम लोग डेफिनेशन की बात करें तो सिंपली ये power is equal to one over F. F हमारा क्या है? एफ हमारा फोकल लेंथ है, जो कि जस्ट अ मिनट, हाँ, तो F is our focal length. Focal length वो भी हम लोग मीटर में मेजर करेंगे, तब हमारा पावर जो है ये डायोप्टर में आता है। Power P is measured in diopters and it is given by, books में नॉर्मली आप ये देखेंगे P is equal to one over F लिखा रहेगा। F आपको बोला जाएगा कि भाई मीटर में रहेगा, अगर आपका सेंटीमीटर में है तो आपको मीटर में पहला कन्वर्ट करना है, उसके बाद ही आपको पावर कैलकुलेट करनी है। कि सपोज आपको दिया भैया कि फोकल लेंथ, किसी भी लेंस की फोकल लेंथ है 50 सेंटीमीटर, तो पावर बताइए। तो पावर आप सिंपली आप power equal to one over fifty नहीं करेंगे, ये गलत है। आपको वन ओवर फिफ्टी और हंड्रेड करना पड़ेगा। फिफ्टी और हंड्रेड इसलिए क्योंकि सेंटीमीटर में है, तो मैंने हंड्रेड से डिवाइड किया, मीटर में आ गया, तो ये टू डायोप्टर इसकी पावर हो जाएगी। तो थोड़ा सा ध्यान में रखें, कई बार गलतियां हो जाती हैं। अच्छा, पावर है क्या? ये पावर जिसे बोलते हैं आपको पावर, मेरी पावर बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब मेरी जो भी मेरी कैपेसिटी है या जो भी मैं काम करता हूँ, जैसे एसी की पावर काफ़ी ज़्यादा है, मतलब एसी का काम है ठंडा करना, तो मतलब ठंडा करने का जो कैपेसिटी है उसकी काफ़ी ज़्यादा है। वैसे लेंस, लेंस दो टाइप के हैं मेनली, डाइवर्जिंग एंड कन्वर्जिंग। तो अगर डाइवर्जिंग लेंस ले हम, जो रेस को डाइवर्ज करता है, बोले इसकी पावर ज़्यादा है, किसी लेंस की पावर ज़्यादा है, इसका मतलब वो रेस को ज़्यादा डाइवर्ट करेगा। ज़्यादा डाइवर्ज करेगा मतलब क्या है, देखिए कुछ बताता हूँ आपको मैं। अभी ये है लेंस, ठीक है, ये मान लीजिए कोई ये रेज आ रही हैं पैरेलल टू एक्सिस, तो ये ऐसे डेविएट होती हैं। अब सपोज इस लेंस की पावर वन थी, अगर मैं इसी लेंस की पावर टू कर दूं तो ये जो रे ऐसे आ रही थी रिफ्लेक्शन के बाद, ये ज़्यादा डेविएट होगी, ये ऐसे हो जाएगी, मतलब ये कन्वर्ज होगी। या मेरे ख्याल से मैंने पहले डाइवर्ज बोला, डाइवर्ज नहीं सॉरी कन्वर्ज, बिकॉज ये कन्वेक्स लेंस है और ये रेस को कन्वर्ज करता है। कन्वर्ज मीन्स एक जगह मिला देगा, ऐसे रेज आएगी तो ये ऐसे, तो ये कन्वर्ज करेगा, तो इसकी कन्वर्जिंग पावर बढ़ जाएगी। कन्वर्जिंग पावर बढ़ जाएगी मतलब अगर पहले ये किसी एंगल से डेविएट कर रहा था उस रेज को, अभी इसका डेविएशन एंगल बढ़ जाएगा। आई होप ये क्लियर है। पावर, तो पावर का जो फिजिकल मीनिंग है वो ये हो गया भैया कि पावर, आ, अच्छा पावर इतना इंपॉर्टेंट क्यों है भैया? हम फोकल लेंथ में ही बात कर रहे थे, पावर है क्या? It is nothing but one upon F ही तो है। तो पावर अभी नया टर्म क्यों हम लेके आ गए? ऑलरेडी इतने सारे टर्म्स होते हैं, फोकल लेंथ ही रखते हैं, हमको क्या मतलब पावर आवर से, ठीक है। लेकिन पावर की इंपॉर्टेंस है, जब हम दो, तीन, चार या पाँच या कई सारे लेंसेज को, पाँच तो नहीं, दो, हम लोग दो की बात करेंगे, दो लेंसेज को एकदम क्लोजली सटा सटा के उनको रख देते हैं कि भाई अगर आपको नॉर्मली आपने देखा कि आपको क्वेश्चन कैसे आएँगे, एक लेंस दिया रहेगा, भाई कोई लेंस है, कोई भी ऑब्जेक्ट है जो कि 20 सेंटीमीटर या किसी भी डिस्टेंस पे रखा हुआ है, इसका वो आपको फोकल लेंथ दे देगा और आपको पूछेगा भाई इमेज की लोकेशन बता दो। ये सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको कुछ भी वो मैग्निफिकेशन दे सकता है या कुछ भी तीन चीजें या दो चीजें दे के एक चीज पूछ लेगा, तो ये सिंपल क्वेश्चन है। अब अगर आप बोल वही क्वेश्चन में बोले कि भैया दो लेंस को मैंने सटा सटा के रख दिया एक साथ, ये ऐसे हो गए, अब आप बताइए कि इमेज की पोजीशन क्या होगी। अब ये थोड़ा सा आ, इस केस में थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकती है आपको, हालाँकि अगर आप बेसिक से जाएँगे तो भी आप कर सकते हैं कि आप पहले ही इस वाली रेस को इस वाले लेंस से रिफ्लेक्ट करा दें। कहने का मतलब क्या है, इसका मान लीजिए एफ वन है, इसका मान लीजिए एफ टू है, तो मैं पहले एक फॉर्मूला यूज करूँगा one upon F one is equal to one upon V minus one upon U one. U one मेरी ये हो जाएगी, तो ये यहाँ से मेरा वी निकल आएगा। अच्छा, जो ये वी है इस वाले लेंस के लिए वो इमेज की डिस्टेंस का काम, मान लीजिए ये यहाँ पे कहीं पे इमेज बन रही थी, खाली इस लेंस से यहाँ का इमेज बन रही होती, तो इस ये जो डिस्टेंस आपको निकली आएगी, तो ये जो डिस्टेंस आपकी रहेगी ये इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगी। तो सिंपली आप ये फॉर्मूला इस वाले लेंस के लिए लगा देंगे, one upon F two is equal to, अभी जो v है ये u बन जाएगा, तो it will be v minus one over V one. चलिए फाइनल, सॉरी वी वन यहाँ आएगा, v यहाँ आएगा, मान लीजिए फाइनल इमेज जो है वी वन डिस्टेंस पे बनती है। ठीक है, अभी अगर आप इन दोनों को ऐड कर दें one upon F one plus one upon F two, तो आप देखिए क्या इक्वेशन बन के आएगी। ये और ये कैंसिल हो जाएँगे, ये आपकी simply one upon V one minus one upon U one. अच्छा, आप अगर आप ये इक्वेशन को आप देखें ध्यान से, तो ये, आ, ये तो देखिए ये फाइनल इमेज का डिस्टेंस है लेंस से, ये जो है आपका ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है। तो ये जो आपका मेन फार्मूला होता है one upon V minus one upon U, ये जो राइट हैंड का राइट हैंड साइड में जो क्वांटिटी लिखी है ये तो सब सिमिलर ही है, बट लेफ्ट हैंड साइड में क्या हुआ, केवल one upon F one plus one upon F two, दोनों के रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ वो ऐड हो जा रहे हैं।
तो आप इस तरीके से भी क्वेश्चन कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा। तो सिंपलेस्ट वे है करने का, जैसे ही लेंसेज कंबाइन किए गए आप इनकी फोकल लेंथ को तो नहीं ऐड कर सकते भैया, लेकिन अभी एक इंजन अगर रेलगाड़ी को सपोज पुल कर रहा है तो एक अलग पावर रहेगा, सेम अगर दो इंजन पुल करें तो डबल पावर हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो गया, दो इंजन या दो लेंसेज आ गए, तो जैसे ही दो लेंसेज आए हमारे, इसकी जो कन्वर्जिंग पावर थी वो भी डबल हो गई या ऐड हो गई। तो पावर सिंपली पावर ऐड हो जाती है। अगर हम इफेक्टिव पावर बोलें तो ये P1 प्लस P2 हो जाती है। अच्छा, P1 और P2 ये कन्वर्जिंग या कन्वेक्स लेंस की P पावर पॉजिटिव होती है क्योंकि फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, कन्वेक्स कॉन्केव लेंस की निगेटिव होती है। तो P1 P2 में एक कॉन्वेक्स एक कन्वर्ज कन्वेक्स भी हो सकता है, कॉन्केव भी हो सकता है, दोनों कॉन्केव हो सकते हैं, दोनों कन्वेक्स हो सकते हैं। तो आपको साइन के हिसाब से ही रखना है। तो सिंपली अगर दो लेंस आपके कंबाइन कर दिए गए तो आप P1 plus P2 power add कर दीजिए। अगर P इफेक्टिव आ गई, आपका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ कि ये दोनों जो लेंस का सिस्टम है उसकी आपको focal length, effective, effective focal length आपकी मिल गई। अगर आपको इफेक्टिव फोकल लेंथ मिल गई फिर क्या है, आप तो सिंपली बिंदास यूज कीजिए equation one upon F is equal to, तो ये one upon F effective I will write is equal to one upon V, V हमारा फाइनल इमेज है, माइनस वन अपॉन यू दे ऑब्जेक्ट का इमेज है। तो ये सिंपली ये सिस्टम जो है कैसे बिहेव करेगा, एक, एक सिंगल लेंस की तरह बिहेव करने लग जाएगा, लेकिन इसकी जो फोकल लेंथ होगी वो आ, ये हो जाएगी one upon F one plus one upon F two. ये आप फोकल लेंथ मत सोचिए, पावर पे ध्यान दीजिए कि दो लेंसेज को हम कंबाइन करेंगे, इनकी पावर्स ऐड हो जाएंगी, सिंपल। और हमेशा याद रखिए दो हो या तीन भी हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, चारों का बस कंडीशन ये है कि थोड़ा पतले होने चाहिए। पतले इसलिए कि देखिए यहाँ जो डिस्टेंसेस हम लोग मेजर कर रहे हैं वो यहाँ से भी यू मान रहे हैं, यहाँ से वी बन रही है, तो उसकी जो यहाँ इस वाले लेंस से भी वी ले ले रहे हैं सेम, उस और दूसरे लेंस से भी वही सेम डिस्टेंस हम लोग ले ले रहे हैं। समझ में नहीं आया होगा, एक मिनट मैं आपको समझाता हूँ कि दोनों पतले क्यों होने चाहिए, जस्ट अ मिनट। तो ये मान लीजिए एक लेंस हो गया, यहीं पे हमारा दूसरा लेंस हो गया, इसको मैं एक मिनट एक लाइन ले लेते हैं, ये हो गई लाइन, और इसको जो है थोड़ा सा खिसका देते हैं, हाँ तो ये हो गया, ठीक है, दो लेंसेज आ गए भैया। ओके, अभी मैंने मान लीजिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ था, यहाँ पे यहाँ पे इमेज रखा हुआ था। अच्छा, जब डिस्टेंस u मैं ले रहा हूँ तो नॉर्मली मैं एक लेंस लेता हूँ, बट अगर दोनों पतले हैं और दोनों के बीच में डिफरेंस नहीं है तो ये u जो है मैं यहाँ से लूँ या मैं यहाँ से ले लूँ इसके डिस्टेंस, तो सेम सिमिलर ही रहेगी, क्योंकि तभी मैं वो फॉर्मूला यूज कर पाऊंगा one upon F is equal to one upon V minus one upon U, और वी और यू दोनों इंटरचेंज होंगे अगर दोनों से जो ये वी और यू हैं सेम ही आ रहा है। सिमिलरली यहाँ से इसकी डिस्टेंस v है और यहाँ से भी इसकी डिस्टेंस v ही ले रहे हैं हम लोग। अगर ऐसा नहीं लेंगे तो फिर मैं फॉर्मूला यूज नहीं कर पाऊंगा। तो इसके लिए याद रखिए ये फॉर्मूला जो P is equal to P one plus P two plus P three, ये फॉर्मूला तभी यूज होता है जब दोनों लेंस थोड़ा पतले हों, और पतले तो खैर हम लोग सारे जो वन अपॉन एफ वाला इक्वेशन है वो पतले मान के लेते हैं, तो बट दोनों के बीच में डिस्टेंस नहीं होनी चाहिए, दोनों एकदम क्लोज कॉन्टैक्ट में रखे होने चाहिए। अच्छा, अगर, अगर डिस्टेंस आती है तो फिर आप ये फॉर्मूला याद रखिए P is equal to P one plus P two minus D into P one P two, formula याद कर लीजिए। डिस्टेंस वाला शायद बहुत कम क्वेश्चन आता है, कई बार आ सकता है, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। अच्छा, एक चीज मैं जो बताना आपको चाहता था स्टार्टिंग में ही कि मैंने बोला आपको पावर क्या हो गई हमारी, वन ओवर एफ हो गई, लेकिन मीडियम हमारा अगर एयर है, अब अगर मीडियम हमारा वाटर हो जाए या किसी और मीडियम में रख दिया जाए लेंस को, तो सिंपली पावर हम लोग क्या करेंगे, म्यू ओवर एफ। म्यू उस मीडियम का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है जिसमें कि हमने आ, इसको लेंस को रखा हुआ है। सॉरी, पावर जो है म्यू टाइम्स हो जाती है, वन सेकेंड, नहीं नहीं करेक्ट, तो ये हो गया mu into one upon F क्या हो गई, ये पावर इन द, ये पावर इन द मीडियम हो गई, तो power in the medium is equal to mu times power in the air. तो आप ऐसा कह सकते हैं कि अगर म्यू हमारा एक से बड़ा है, वाटर, वाटर में रखा अगर बड़ा है तो पावर बढ़ जाती है, पावर बढ़ जाती है तो या तो कन्वर्जिंग बढ़ा देगा या डाइवर्जिंग लेंस है तो डाइवर्ज ज्यादा करेगा। तो सिंपली ये चीज आप ध्यान रखिए। इसका डेरिवेशन भी काफी सिंपल है। देखिए वन अपॉन एफ यहाँ पे किया हुआ है N two minus one one upon R two, जो कि बेसिक इक्वेशन बताया था मैंने शुरू में यूज किया था। एन वन अगर वन है तो एयर हो गया, तो ये फॉर्मूला आ गया। अभी ये दोनों फॉर्मूला अगर आप कंपेयर कर लें तो आपको ये सिंपली आ जाएगा। एक सिंपल है, आप घर में भी कर सकते हैं। तो आई होप पावर का तो कंसेप्ट क्लियर हुआ हुआ रहेगा। पावर क्यों यूज करते हैं मेरे ख्याल से ये भी क्लियर हुआ रहेगा। पावर के एप्लीकेशंस क्या हैं।
थोड़ा क्वेश्चन सिंपल हो जाते हैं, टाइम कम लगता है क्योंकि तो आपको टाइम भी, टाइम फ्रेम, टाइम का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट जब आप क्वेश्चन से आप एग्जाम्स दे रहे होते हैं तो उसके लिए सिंपल है। एक एग्जाम्पल मैं बस पढ़ूँगा क्योंकि मैंने काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। Convex lens of focal length is kept in close contact with 50 centimetre concave lens and image is formed at a distance of, uh, from the combination. Find the distance at which the object is placed from the combination of lens. तो आपको फाइनल इमेज की डिस्टेंस दी हुई है, फाइनल इमेज भी ले लूं मैं इसको 25, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस आपको पूछा हुआ है u, आपको नहीं मालूम। तो चूंकि दो लेंस हैं, आप देखिए F1 मैं करूंगा ये 100 ओवर 25 हो जाएगा। 100 क्यों? क्योंकि ये 25 को मीटर में चेंज किया, F1 नहीं सॉरी P1, P1 है ये, P1 4 हो गया, प्लस में रहेगा क्योंकि कनकेव कॉन्वेक्स है, P2 मेरा माइनस में रहेगा, याद रखिए 100 ओवर 50, तो ये हो जाएगा 2, तो मेरी नेट पावर हो जाएगी वो हो जाएगी 4 माइनस टू इक्वल टू 2, तो मेरी इफेक्टिव फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी 1 over P, that is 1 over 2 metre. आप याद रखिए ये मीटर में आएगा अगर आप पावर से उल्टा कर रहे हैं तो। इसको सेंटीमीटर में चेंज कर सकते हैं, 100 ओवर 2 ये हो जाएगा 50। हाँ, तो देखिए 50 सेंटीमीटर आ गया। इसका मतलब जो कंबाइंड मेरा जो कंबाइंड सिस्टम है लेंसेज का, उसकी फोकल लेंथ सिंपली 50 सेंटीमीटर पॉजिटिव में आ गई। तो आप अब आप फॉर्मूला लगा सकते हैं कि भाई 1 over F is equal to 1 over V minus 1 over U. F मेरा पॉजिटिव है 50, यू वी भी पॉजिटिव है, राइट साइड में बन रही है। अच्छा, ये पॉजिटिव नेगेटिव में कैसे बन रहा हूँ, अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है तो मेरी आप मैंने एक पूरी डिटेल में क्लास बनाई हुई है, साइन कन्वेंशन कैसे हम लोग लेते हैं, वो आप देख सकते हैं, नीचे मैंने लिंक दिया हुआ है। माइनस वन ओवर यू, यहाँ से आप one over U is equal to one over twenty five minus one over fifty, तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। ओके ओके, तो ये तो पावर का फंडा हो गया। अब हम <clears throat> हाँ, अब हमारा जो सेकेंड पार्ट में आते हैं, that is silvering, silvering of a surface of a lens. अभी हम देखेंगे पहले silvering में होता क्या है। एक बार कंसेप्ट समझ में आ गया silvering का तो काफी इजी हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी। ओके, silvering.
ओके, तो अभी silvering of the lens surface भी देख लेते हैं। <clears throat> ये भी पावर ऑफ द लेंस से ही कनेक्टेड है। तो silvering एक ही एक फिगर देखते हैं। ये देखिए एक लेंस है, इसकी मैंने एक सरफेस सिल्वर कर दिया है। सिल्वर जैसे आपने सिल्वर कर दिया तो अगर आपको याद होगा तो जो मिरर्स होते हैं उनका एक जो पार्ट होता है, एक साइड जो होती है वो उन silvered होते हैं, तो वहाँ से रे रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो अब इसमें क्या होगा, ये इफेक्टिवली देखिए एक मिरर की तरह ही काम करेगा। ऑल्दो इसमें एक लेंस है, जैसे कि ये एक कॉन्वेक्स लेंस है, बट हमने चूंकि इसको सिल्वर कर दिया ये, तो रे जो आएगी ऐसे ये इधर नहीं जा पाएगी, क्योंकि ये जो ये silvered है हमारा सरफेस है, तो रे इधर ही बनेगी हमारी, इधर ही कहीं इमेज बनेगी। और तो ये जो हमारी कंबाइंड silvered मिरर प्लस ये लेंस रहेगा, ये एक मिरर की तरह बिहेव करेगा। This is very important to remember that it will behave like a mirror ultimately. अच्छा, अभी इसका थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं कि कैसे होता है, फिर हम लोग फॉर्मूला पे भी जाएंगे, फिर एक क्वेश्चन सॉल्व करके देखेंगे फंडामेंटल तरीके से भी। अभी सपोज ये मेरा एक लेंस है, इसको मैंने <clears throat> जो है ये सरफेस मैंने सिल्वर कर दिया। अच्छा, अभी सिल्वर अगर नहीं किया होता तो आपको मालूम है जो भी इधर जो आई थी, जो भी मेरा ऑब्जेक्ट है, इसका इमेज इधर कहीं पे बन रहा होता। It is without silvering. अब सिल्वर करने के बाद देखिए क्या होता है। ये सेम रे हम देखते हैं, ये रे आई, इस वाली जो सरफेस है यहाँ पे ये रिफ्रैक्ट होगी, ऐसे आएगी। अब जैसे ही ये इस, जो silvered surface है यहाँ पे जैसे ही इसने स्ट्राइक किया तो क्या होगा, अभी क्योंकि ये तो मिरर की तरह काम करेगा तो यहाँ पे ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी इमेज, ये रे, तो ये ऐसे आ गई। अब ये देखिए ये फिर इस लेंस वाले सरफेस पे आ गई और यहाँ पे मीडियम चेंज हो रहा है, इधर से इधर आ रही है, तो यहाँ पे ये फिर से रिफ्रैक्ट हो जाएगी, ये रिफ्रैक्ट होके इधर कहीं इमेज बना देगा ये।
तो ये देखिए क्या हो रहा है, दो बार रिफ्रैक्ट हो रही है, एक बार इधर आई इस surface पे फिर रिफ्रैक्ट हुई, फिर यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई, फिर आके फिर इसी surface पे रिफ्रैक्ट हो गई। तो ये अगर हम लोग देखें तो लेंस से रिफ्रैक्शन दो बार हो रहा है और रिफ्लेक्शन एक ही बार हो रहा है। इसके लिए जो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, इसका देखिए जब मैं अभी एग्जांपल लूँगा तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा, लेकिन इसको हम लोग ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि भाई कोई फॉर्मूला नहीं यूज़ करेंगे, जैसे ये पावर वगैरह का फॉर्मूला मैं अभी डिस्कस करने वाला हूँ, कुछ भी यूज़ नहीं करेंगे, सिंपली आप जैसे जैसे जो जो चीज़ें हो रही हैं वो आप करते जाइए और इक्वेशंस लगाते जाइए तो आपकी इमेज निकल आएगी। कैसे? जैसे ये ऑब्जेक्ट रखा है, यहाँ पे पहले ही surface पे रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला लगाइए, फिर इस वाले surface पे आप, अ, रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला लगाइए, फिर अगेन इस वाले surface के लिए आप रिफ्रैक्शन का फॉर्मूला लगाइए, तो आप you will end up with the final result in this case also. और अगर हम देखिए जो डिस्कस करने वाले हैं फॉर्मूलेस, उनसे भी आपको सेम रिजल्ट ही मिलेगा, बट फॉर्मूले से इजी ये है कि आप जल्दी कर पाएँगे। तो फॉर्मूला देख लेते हैं फटाक से। देखिए इक्विवेलेंट पावर निकालेंगे हम लोग यहाँ पे, जो ये कंबाइंड चीज बन के आएगी इसका इक्विवेलेंट पावर निकालेंगे। और ये कैसे दिया जाएगा, it is two P L plus P M. Two P L means lens की पावर दो बार ऐड किया क्योंकि दो बार रिफ्रैक्शन हो रहा है, इसके लिए दो बार लेंस की पावर ऐड कर दिया। और मिरर से एक बार ही रिफ्लेक्शन हो रहा है तो इन्होंने मिरर की पावर को एक बार ही ऐड किया। अच्छा, मिरर की पावर हमेशा याद रखिए कि जो मिरर की पावर होती है P M, that is minus one upon F M. Lens की जो पावर होती है सिंपली वन अपॉन एफ एल होती है, बट मिरर की माइनस वन अपॉन एफ एम होती है। ये it is very important to note down कि मिरर की पावर माइनस में होती है one upon F M. Okay, तो ये थोड़ा देखिए अंडरस्टैंडिंग के लिए क्या हो रहा है। ये surface मैंने सिल्वर किया हुआ है तो एक लेंस को अलग कर लिया और इस मिरर को अलग कर लिया, तो सिंपली एक लेंस बन के आ गया, एक मिरर बन के आ गया। अब आप इस लेंस की पावर निकालिए, इस मिरर की पावर निकालिए। इस लेंस की पावर आपकी पीएल हो गई, इस मिरर की पावर आपकी पीएम हो गई। तो ये सिंपली आपको पीएल और पीएम दे देगा। पीएल और पीएम आ गया तो आप इक्विवेलेंट पावर निकाल लेंगे। जैसे ही इक्विवेलेंट पावर आ गई तो आप एफ ई निकाल सकते हैं। अच्छा, अब इक्विवेलेंट पावर जो आई है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इक्विवेलेंट पावर जो कि ये, क्योंकि अब इक्विवेलेंट अगर देखें तो आप एक मिरर ही है, it is a mirror only. तो जो मिरर की इक्विवेलेंट पावर आ रही है ये minus one over F E होगी, नॉट की प्लस वन ओवर एफ ई। तो अगर एफ ई आप निकालेंगे तो आपको minus one over P E करना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए इसको, क्योंकि ये फाइनल आपका जो काम कर रहा है ये एक मिरर की तरह काम कर रहा है, जो आपकी फाइनल असेंबली है। तो ये देखिए कुछ एग्जांपल्स हैं इसका। देखिए यहाँ पे पीएम तो जीरो हो जाएगा क्योंकि वन, इसका जो एफएम है वो इन्फिनिटी हो जाएगा, आर क्योंकि इन्फिनिटी है इस सरफेस का। इसका पीएल निकाल लिया है, mu minus one upon R, one upon R minus infinity, ये आ गया। पीएम तो ये भी देखिए माइनस लिखा हुआ है हम लोगों ने, ये हो गया। तो सिंपली पीई इसका हो गया। तो एफ ई कितना हो गया, देखिए फिर से माइनस लगाया हमने, one upon P E R over two mu minus one. Okay, अभी ये, ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर है, इसमें केवल <clears throat> आपका जो लेंस है वो ऐसा बन के आएगा। तो इस लेंस की जो फोकल लेंथ आप निकालेंगे mu minus one, one one R one, R one क्योंकि ये हमारी आर वन है, ये हमारा आर टू है, तो आर वन तो इन्फिनिटी है, आर टू को माइनस आर लिया हुआ है क्योंकि इधर की तरफ मेजर की जा रही है। तो पी एल निकल के आया mu minus one upon R. P M देखिए फिर से हमने minus one upon F M लिया, एफ एम यहाँ पे अभी ये सिंपली आर बाई टू हो जाएगा, आर फिर से माइनस होगी क्योंकि आर इसकी इधर की ओर मेजर हो जाएगी, तो ये माइनस में लिया जाएगा। Sign convention is very important. तो ये P two P L plus P M two mu minus one over R plus two over R, ये आ गया मिलके। तो ये एफ ई हो गया, माइनस फिर से हमने लगाया माइनस वन ओवर पी, तो ये देखिए माइनस आर ओवर टू म्यू। अच्छा, इससे फायदा ये होगा कि, आ, सिंपली आपको ये सब दिया रहेगा, आप सिंपल सा फो-, फोकल लेंथ फॉर्मूला निकालिए और उसको one upon F is equal to one upon V plus one upon U में रख दीजिए। एक और चीज इंपॉर्टेंट देखिए इधर, फॉर्मूला आप कौन सा निकालेंगे, फाइनल जो फॉर्मूला आपका लगेगा, final image formula, that will be one over V plus one over U is equal to one over F. यहाँ प्लस लगाएंगे हम, मिरर का है क्योंकि फाइनली मैंने बोला आपको ये मिरर की तरह ही काम कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग one upon V plus one upon U लगाएंगे, ना कि माइनस। तो ये बस दो तीन चीजें ध्यान में रखिए।
ये सब फिर देखिए थोड़ा सा और जनरलाइज हो गई। यहाँ पे आपको पी एल निकाल सकते हैं। पी एल एफ एल कैसे निकालेंगे, mu minus one over one, one over minus R, minus one over plus R, ये निकाल लिया आपने। पी एम तो सिंपली क्योंकि एफ एम आपकी आर बाई टू हो जाएगी तो P M minus two over R हो गई, ये निकाल के आपने ये सिंपली ये आपका आ गया फॉर्मूला। ओके, तो आप वैसे ही ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप घर में इसको कर सकते हैं। ऐसा कुछ दिया हो अल्कोहल में, ये अल्कोहल में प्लेस कर दिया है, अभी अल्कोहल में प्लेस कर दिया गया है तो सिंपली आपको मालूम है कि जो फॉर्मूला एफ एल का लगाते हैं उसमें ये फॉर्मूला लगता है, म्यू माइनस वन की जगह म्यू ओवर म्यू अल्कोहल आपका आ जाएगा माइनस वन। वो पुराने, अ, क्लास में मैंने बताया आपको ऑलरेडी। तो हम लोग जो बेसिक फॉर्मूला यूज कर रहे हैं वो ये है, mu over mu one minus one, one over R one minus one over R two. Mu one तो जिस मीडियम में लेंस रखा हुआ है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अगर ये एयर है तो ये सिंपली वन हो जाता है, तो ये mu minus one simply mu minus one, one over R minus one over R two हो जाता है। तो ठीक है, ये आप निकाल सकते हैं। इसमें देखिए तीन है, एक ये लेंस हो गया, ये एक ये कॉन्केव लेंस, फिर से ये कॉन्वेक्स लेंस और बाद में ये मिरर। बट फाइनली ये it will behave like a mirror only. I hope concepts clear हुए रहेंगे। अभी जल्दी से ये हम लोग ये क्वेश्चन देख लेते हैं। इसको मैं दोनों तरीके से सॉल्व करता हूँ। इसको मैं सॉल्व करता हूँ, पहले अपन डिटेल वे में सॉल्व करते हैं कि क्या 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 हो रहा है। तो अभी देखिए फोकल लेंथ ऑफ, अ, इसका फोकल लेंथ दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर है। तो पहला जो रे आएगी वो इस लेंस से रिफ्रैक्ट होगी। मान लीजिए वो रिफ्रैक्ट होने के बाद इमेज कहीं पे वी वन, यहाँ पे कहीं पे वी वन पे बना रहा होता, तो हम लोग फॉर्मूला लगा देंगे V one minus one over U is equal to one over F. F इसका पॉजिटिव ही लिया जाएगा क्योंकि प्लेनो कॉन्वेक्स है। तो वी वन आपका आ गया one over fifteen plus one over U, one over fifteen, U आपकी माइनस ट्वेंटी रहेगी, तो ये आपका आ जाएगा आई थिंक, uh, वन ओवर सिक्सटी। तो आपका जो वी वन आ गया वो सिक्सटी आ गया। तो वी वन क्या है, देखिए मैं थोड़ा कर देता हूँ। वी वन अभी मैंने सिल्वर नहीं किया हुआ है, यहाँ पे बन रही है, यहाँ पे आ रहा है ये, तो ये वी वन मेरा है, ये वी वन है, तो ये हो गया सिक्सटी। बट अभी क्या है, ये बीच में एक आ गया मिरर, तो मिरर ये प्लेन मिरर है, मिरर के लिए ये ऑब्जेक्ट का काम करेगा सिक्सटी वाला। तो ये सिक्सटी इधर है तो मिरर से इसका इमेज इधर बन जाएगा सिक्सटी ही पे, इधर बन जाएगा सिक्सटी पे।
अगर केवल मिरर, तो मिरर से ये रे इधर रिफ्लेक्ट होके 60 पे आ रही होगी, लेकिन बीच में ये भी पड़ जाता है, फिर से रिफ्लेक्शन हो रहा है। तो इस, अ, अगेन रिफ्लेक्शन के लिए जो u होगी, u, u हो जाएगी, u1 मैं लिखता हूं इसको, ये हो जाएगी माइनस सिक्सटी, क्योंकि अगेन व्यू इधर है। अभी v जो अभी v बन के आएगी that will be final, don't know, F हमको पता है। ओके, अभी हम लोग फिर से फॉर्मूला लगाते हैं इसके लिए, रिफ्रैक्शन जो सेकेंड टाइम रिफ्लेक्शन हो रहा है इस surface पे, लेकिन अब याद रखिए अब इधर क्योंकि जो रिफ्लेक्शन हो रहा है ये, हम्म, ग्लास टू एयर हो रहा है, तो जो उसकी फोकल लेंथ एफ पंद्रह थी, अभी इस केस में माइनस फिफ्टीन हो जाएगी वो, तो एफ आपको माइनस फिफ्टीन लेना पड़ेगा। और फिर आप फॉर्मूला लगाइए one upon V minus one upon U is equal to one upon F. One over V आपको निकालना ही है, one over F plus one over U, U आपकी माइनस सिक्सटी है, एफ भी माइनस फिफ्टीन है, तो ये आपका दे देगा v is equal to minus twelve. तो माइनस है मतलब इधर की ओर ही बनेगी इमेज ट्वेल्व सेंटीमीटर। अच्छा अभी देखिए इतना लंबा चौड़ा हमको करना पड़ा, ये साइन कन्वेंशन वो साइन कन्वेंशन, फोकल लेंथ को भी हमने ये रिवर्स किया, तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा लग रहा है। अभी हम लोग इसका देखिए सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा वो देख लेते हैं। तो इसकी फोकल लेंथ हम लोग क्या लिखेंगे कि भैया इफेक्टिव पावर क्या हो गई, two times power of lens plus, uh, power of mirror, जो कि ये पावर ऑफ मिरर तो ज़ीरो ही आएगी क्योंकि ये, आ, प्लेन मिरर है, आर आपकी इन्फिनिटी है, तो एफ इसका वन अपॉन इन्फिनिटी ज़ीरो हो जाएगा, तो power F R by two, F भी इन्फिनिटी हो जाएगा, तो power one upon F that is zero हो जाएगा। तो power of lens simple simple निकाल लेंगे। लेंस की पावर आपकी होगी सिंपली वन ओवर फिफ्टीन, चलिए इसको हंड्रेड ओवर मान सिक्सटी मान लेते हैं। तो पी ई क्या होगा, two into hundred over fifteen, hundred इसलिए लिया मीटर में कन्वर्ट करने के लिए। तो एफ ई हो गया वन ओवर पी ई, तो ये fifteen over two into hundred हो गया, ये मीटर में हो गया, तो ये फिफ्टीन ओवर टू सेंटीमीटर में हो गया। ठीक है, अब ये, ये बिहेव करेगा एक मिरर की तरह, तो हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे मिरर वाला, वन ओवर एफ, और एफ ई हमने बताया था ये माइनस पी ई होता है, तो ये माइनस फिफ्टीन बाई टू होगा। तो one over V is equal to one over F क्या है हमारा, माइनस टू ओवर फिफ्टीन है, और माइनस वन ओवर यू जाएगा, यू तो आपका माइनस में ही है, तो ये प्लस वन ओवर ट्वेंटी हो जाएगा। इसको हम लोग अगर सॉल्व करें तो सिक्सटी, ये minus eight plus three, I think ये माइनस फाइव और सिक्सटी, तो ये आपका वन ओवर वी आ गया माइनस वन ओवर ट्वेल्व, तो वी आपका माइनस ट्वेल्व आ गया। देखिए बड़ा सिंपल सा था, दो, दो लाइन का ही था ऐसे करने पे, बट फंडामेंटली भी अगर आप जाएं तो भी आप कर सकते हैं, बट ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, दो नंबर का रहेगा तो वैसे करने का ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप ये फार्मूला यूज़ करें। थोड़ा सा ध्यान देने वाला यहाँ पे है कि फार्मूला आपको मिरर का यूज़ करना है, और जो आपकी फोकल लेंथ इफेक्टिवली आएगी that will be minus of PE. तो आई होप, uh, आपको ये मिररिंग का कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। कुछ अगर कहीं पे कुछ क्लियर नहीं हुआ है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखेंगे इन्हीं silvering of lens surfaces के ऊपर, जो कि, अ, एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में पूछे गए होंगे। चलिए, टिल then bye bye.